तो इस वीडियो में हम लोग charge के बारे में बात करेंगे। तो अगर आप याद करो तो मैकेनिक्स में जो बेसिक प्रॉपर्टी थी वो क्या था? मास था। Electromagnetism में जो बेसिक प्रॉपर्टी होगी वो होगी charge. तो charge क्या होता है? तो charge क्या होता है अपने को नहीं पता है, इसलिए आपको बताएंगे भी नहीं कि charge क्या होता है। लेकिन अपने को ये पता है कि भाई charge बिहेव कैसे करता है, अपने को ये पता है कि भाई charge को मेजर कैसे करते हैं, और उतना काफ़ी रहेगा हमारे लिए, जो खुशी की बात है। अगर आप याद करो तो मैकेनिक्स में भी हमने आपको ये नहीं बताया था कि मास क्या होता है, वहाँ पे भी हमने आपको ये बताया था कि भाई मास बिहेव कैसे करता है, उसको हम मेजर कैसे करते हैं, एंड सो ऑन। ठीक है, तो इससे पहले पढ़ें कि भाई charge बिहेव कैसे करता है, ये जानने की कोशिश करते हैं कि भाई charge को प्रोड्यूस कैसे करते हैं, charge को पैदा कैसे करते हैं आप। charge को पैदा करना बड़ा आसान सा काम है। जब भी आप दो ऑब्जेक्ट्स को रब करोगे, रगड़ोगे, इनवेरिएबली फ्रिक्शन के कारण charge प्रोड्यूस होगा। तो एक बहुत कॉमन एग्जांपल दी जाती है कि अगर आपके पास एक कंघा है, उसको आप ऐसे बालों पे रगड़ें और अगर आपके पास छोटे-छोटे कागज़ के टुकड़े हैं उसके पास लेके आएँ तो उसको अट्रैक्ट करेगा, खींचेगा अपनी तरफ, क्योंकि charge हो गया उस पर। कभी कभार आप स्वेटर उतारने की कोशिश कर रहे हैं तो आपको थोड़ा सा स्टैटिक लगेगा, शॉक लगेगा, वो charge है। यही नहीं, इनफैक्ट जब भी फ्रिक्शन इन्वॉल्व होगा इनवेरिएबली charge प्रोड्यूस होगा। इनफैक्ट जब आप अपनी किताब के पन्ने पलट रहे हैं वहाँ भी, भी charge प्रोड्यूस हो रहा है। और ऐसा नहीं है कि खाली जो charge है वो खाली सॉलिड्स में प्रोड्यूस होता है, लिक्विड्स में भी charge प्रोड्यूस होता है, एयर में भी charge हो सकता है। जो लाइटनिंग है वो charge ही तो है। इनफैक्ट हम charge से घिरे हुए हैं। ठीक है, तो भी charge की कुछ प्रॉपर्टीज़ देखने की कोशिश करते हैं। ठीक है, तो अगर आपके पास एक ग्लास रॉड है जिसको आपने सिल्क के साथ रब किया तो उसमें कुछ charge आ जाएगा। एक और आप ग्लास रॉड लेते हैं, उसको अगेन सिल्क के साथ रब करते हैं, उसमें भी charge आ जाएगा। अब अगर आप इन दोनों रॉड्स को पास लेके आएंगे तो इनमें कुछ रिपल्शन फोर्स आएगी। ठीक है, अब क्या करो, अगर आपके पास कुछ रबड़ का टुकड़ा है उसको अगर आप फर के साथ रगड़ो और एक और रबड़ का टुकड़ा लो उसको भी फर के साथ रगड़ो, उन दोनों को पास में लाओ तो वो भी रिपेल करेंगे। ठीक है, अब क्या करते हो, तीसरी बार आप क्या करते हो, जो आपने रबड़ का टुकड़ा फर के साथ रब किया हुआ उसको आप इस ग्लास रॉड के पास लाने की कोशिश करो जो सिल्क के साथ रब किया आपने, तो क्या होगा, दोनों अट्रैक्ट करेंगे। ठीक है, तो लग रहा है कि इस पे एक किस्म का charge आ रहा है, इसमें दूसरे किस्म का charge आ रहा है। तो अभी इससे एक बात तो साफ हो रही है कि भाई जिस तरह का charge यहाँ पे आ रहा और जिस तरह का charge यहाँ पे आ रहा वो अलग लग रहा है। ठीक है, तो नॉर्मल सवाल दिमाग में आएगा कि क्या किसी और तरह का charge पॉसिबल है। तो अब क्या करो, डिफरेंट चीज़ों को रब करना शुरू करो, देखो कि किस टाइप का charge आ रहा है।
राइट। लेकिन जो मज़े की बात आपको मिलेगी वो ये है कि भाई जैसे मर्जी, जो मर्जी रब करो, जैसे मर्जी रब करो, हर टाइम या तो इस तरह का charge आएगा या फिर इस तरह का charge आएगा। तो इससे एक बात तो क्लियर हो रही है कि charge सिर्फ दो ही तरह का होता है, ठीक है। तो अभी हमारे बेंजामिन फ्रैंकलिन साहब पिक्चर में आते हैं। तो बेंजामिन फ्रैंकलिन बहुत मशहूर साइंटिस्ट थे, अमेरिकन साइंटिस्ट थे, और वो one of the founding fathers भी थे अमेरिका के, और बहुत फेमस है वो काइट एक्सपेरिमेंट के लिए, जो शायद उन्होंने परफॉर्म नहीं किया था, उन्होंने खाली उसको प्रपोज किया था। बट एनीवेज, तो उन्होंने आके इन charges का नामकरण भी कर दिया, इनका नाम भी रख दिया। उन्होंने एक को Positive बोला, एक को Negative बोला, कोई रीज़न नहीं था कि किसको Positive क्यों बोला या Negative बोला, ऐसे ही आर्बिट्रेरली रख दिया। तो उन्होंने इसको Positive बोला, इसका Negative बोल दिया। अगर उन्होंने इसको Negative बोला होता और इसको Positive बोला होता तो हमारी लाइफ शायद ईजी होती, क्योंकि जब हम करंट की डायरेक्शन की बात करेंगे तो काफ़ी कन्फ्यूजन रहता है। तो कन्फ्यूजन की जो नींव है वो हमारे फ्रैंकलिन भाई साहब ने रखी हुई। लेकिन एनीवेज उन्होंने नामकरण कर दिया charges का। तो अभी हमारे पास एक Positive charge होता है और एक Negative charge होता है, ठीक है। तो हमने अब तक जो भी देखा है उसको यूज़ करके हम एक सिंपल सा charge का मॉडल बना सकते हैं कि भाई नेचर में दो तरह के charges होते हैं, एक को हम Positive बोलते हैं, एक को Negative बोलते हैं। अगर सेम charges को आप पास में लेके आओगे तो वो रिपेल करते हैं, अगर आप ऑपोजिट charges को पास में लेके आओगे वो अट्रैक्ट करते हैं। और हम नेक्स्ट कुछ वीडियोस में जब कूलम्स लॉ की बात करेंगे तो वो यूज़ करके हम आ, उन charges के बीच में फोर्स कितनी होती है वो भी निकाल पाएंगे, और कुछ और प्रॉपर्टीज़ के बेस पे हम लोग एक सिंपल Simple charge का मॉडल बना सकते हैं। तो हमने अब तक जो भी देखा है उसमें एक मज़े की बात है और एक हैरान करने वाली बात है, हैरान परेशान करने वाली बात है। मज़े की बात यह है कि जैसे हमने देखा है एक सिंपल से charge का मॉडल हम डेवलप कर सकते हैं ये जाने बिना कि भाई Positive और Negative charge का सोर्स क्या है। Positive और Negative charge के सोर्स को जाने बिना ही हमने एक सिंपल से charge के मॉडल को यूज़ करके मोर और लेस पूरी की पूरी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी बना दी थी। अगर आप देखो तो जो सोर्स है charge का, ये Positive और Negative भी atom के बीच में, electrons और protons में है, और इसकी Electrons और protons की डिस्कवरी बहुत बाद में हुई थी। उनकी डिस्कवरी के पहले ही हम लोग सिंपल से एक charge के मॉडल के बेस पे ही हमने मोर और लेस पूरी की पूरी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी बना चुके थे, जो मज़े की बात है, ठीक है। और जो हैरान परेशान करने वाली बात यह है कि एक नन्हा सा फिनोमिना, नन्हा सा charge, छोटा सा रोज़मर्रा की ज़िंदगी में जो आप चीज़ देखते हो कि मैंने कुछ रब किया किसी चीज़ को और वो पेपर को अट्रैक्ट कर रहा है, ये सिंपल सी चीज़ जो है इसका लिंक हो सकता है आपके कंप्यूटर्स के साथ, आपके स्मार्टफोन के साथ, बिजली के साथ, लाइट के साथ, मैग्नेटिज्म के साथ।
अगर आप सच में इसके बारे में सोचो तो काफ़ी हैरान परेशान करने वाली बात है, और उसी को थोड़ा एक्सप्लोर करेंगे इस प्लेलिस्ट में, राइट। तो अभी देखते हैं कि भाई इस charge की गंगोत्री कहाँ पे है, इसका सोर्स कहाँ पे है, ओरिजिन कहाँ पे है। तो इस charge का जो सोर्स होता है वो एटम्स के अंदर है। एटम्स के बीच में सेंटर में एक nucleus होता है और एटम के बाहर कोई cloud होता है एक, जिसमें electrons कहीं मूव कर रहे होते हैं, ठीक है। तो nucleus में आपके पास प्रोटॉन होते हैं और neutrons होते हैं, और बाहर तो जैसे हमने बोला इलेक्ट्रॉन का एक cloud है, ठीक है। तो जब ये particles हमने डिस्कवर किए तो इन पे भी कुछ charge मिला आपको, ठीक है। तो जब हमने इनका charge नंबर वन और नंबर टू से कंपेयर किया पिछली स्लाइड से, नंबर वन क्या था, आपने ग्लास रॉड को सिल्क के साथ रब किया, और नंबर टू क्या था, आपने रबड़ को एक फर के साथ रब किया हुआ है। तो जब हमने इन दोनों के charges जो हैं वो उन दोनों के साथ कंपेयर किए तो पता लगा कि भाई इलेक्ट्रॉन पे जो होता है वो Negative charge होता है और प्रोटॉन पे होता है Positive charge. और हमको पता लगा कि न्यूट्रॉन जो हैं वो न्यूट्रल होते हैं, ठीक है। तो जब हम electrons और protons के charges के साथ काम कर रहे थे, अपने को दो बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें और पता चली। पहली बात तो ये पता चली कि ये, ये जो charge है इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन पे, ये उनकी फंडामेंटल property है। जैसे mass होती है फंडामेंटल property, वैसे ही charge भी फंडामेंटल property है इलेक्ट्रॉन और protons की। जैसे आप एक इलेक्ट्रॉन या फिर प्रोटॉन नहीं पा सकते जिसका कुछ mass नहीं होगा, इसी तरह से आप एक इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन नहीं पा पाओगे, आपको नहीं मिलेगा जिस पे कोई charge नहीं होगा। तो ये जो charge थी ये electrons और protons की एक फंडामेंटल property थी, ठीक है। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात जो अपने को पता लगी थी कि भाई जो इलेक्ट्रॉन पर जितना charge होता है और प्रोटॉन पर जितना charge होता है उसका मैग्नीट्यूड क्वांटिटी charge की सेम होती है। ऑल्दो दोनों पे charge डिफरेंट साइन का होता है, लेकिन जितना charge है इलेक्ट्रॉन पे उतना ही प्रोटॉन पे charge भी होगा, राइट। और ये स्मॉलेस्ट charge है जो किसी भी object पे हो सकता है। किसी भी object पे जो charge होगा वो इस charge का मल्टीपल होगा। फॉर एग्जांपल अगर हम मानें कि इलेक्ट्रॉन पे charge ई है तो किसी भी object पे जो charge होगा वो एन ई होगा, ठीक है। तो इसलिए इस charge को हम फंडामेंटल charge बोलते हैं, ठीक है। तो अभी हम देखते हैं कि भाई जब चीज़ों को रब करते हैं हम लोग तो charge कैसे प्रोड्यूस होता है। तो जो नेचुरल स्टेट होती है ऑब्जेक्ट्स की वो न्यूट्रल स्टेट होती है, मतलब उसमें जितना Positive charge होता है उतना ही Negative charge होता है, तो नेट charge उस पर ज़ीरो होता है, न्यूट्रल स्टेट होती हैं। लेकिन जब हम चीज़ों को रब करते हैं तो क्या होता है, कुछ इलेक्ट्रॉन जो हैं वो एक object से दूसरे object में ट्रांसफ़र हो जाते हैं। तो जिस object से इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र हुए उसमें Positive charge आ जाएगा क्योंकि उसमें इलेक्ट्रॉन कम हो गए हैं अभी, और जिस object में electrons गए उसमें Negative charge आ जाएगा नेट, क्योंकि उसमें ज़्यादा Electrons हो गए हैं। फॉर एग्जांपल, जो पिछली स्लाइड में हमने केस देखा था कि ग्लास रॉड को हम सिल्क से रब करते हैं, तो इस केस में क्या होगा, ग्लास रॉड से कुछ Electrons सिल्क में चले जाएंगे। तो सिंस यहाँ पे Electrons कम हो गए हैं अभी, तो इसमें Positive charge आ जाएगा, इसमें Electrons ज़्यादा आ गए हैं, इसमें Negative charge आ जाएगा। एक बात गौर करने वाली ये है कि भाई इस पे Positive charge Electrons के जाने के कारण आया, ऐसा नहीं है कि इसमें कुछ हमने एक्स्ट्रा protons ऐड कर दिए, वैसा नहीं है, Electrons इसमें कम हो गए हैं इसलिए इसमें Positive charge आ गया, ठीक है। तो अभी आपको एक थोड़ा सा आइडिया देने के लिए कि भाई जनरली कितने Electrons ट्रांसफर होते हैं जब आप रब करते हो चीज़ों को, तो अगर आपके पास एक, एक सेंटीमीटर क्यूब की रॉड है, उसको जब आपने रब किया तो approximately ten to the power ten electron transfer होंगे। आपको लगेगा यार ये तो बहुत Electrons ट्रांसफर हो रहे हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। इसका मतलब क्या है कि जब हम बोलते हैं कि ten to the power twenty four में से ten to the power ten electrons move हो रहे हैं, इसका मतलब कि ten to the power fourteen अगर आपके पास Electrons हैं उसमें एक इलेक्ट्रॉन मूव हो रहा है, यानी कि अगर आपके पास एक करोड़ उसके ऊपर एक और करोड़ उतने Electrons हैं तो उसमें खाली एक ही इलेक्ट्रॉन मूव हो रहा है, तो इतना ज़्यादा नहीं है क्योंकि टोटल नंबर ऑफ Electrons किसी object में बहुत ज़्यादा होते हैं, ठीक है। तो अब तक हमने देखा कि भाई charge को प्रोड्यूस कैसे करते हैं, पैदा कैसे करते हैं। अब हम charge की एक और प्रॉपर्टी देखेंगे, वो ये कि भाई charge को आप ट्रांसफ़र कर सकते हो एक object से दूसरे object के बीच में। शर्त बस यही है कि भाई दोनों टच में होना चाहिए, कॉन्टैक्ट में होना चाहिए। तो हमने जैसे देखा था कि पिछली स्लाइड में कि हमने एक ग्लास रॉड थी, उसको हमने एक सिल्क के साथ रब किया था, उसके ऊपर Positive charge आ गया था। अब मैं अगर उसको एक मेटल स्फीयर के साथ जोड़ूं जो एक प्लास्टिक के किसी डिब्बे में बैठा हुआ है, तो कुछ देर के बाद आप देखेंगे कि भाई ये जो स्फीयर जो है ये भी charge हो गया है। इसको भी अगर आप छोटे छोटे पेपर के टुकड़ों के पास लेके जाओगे तो उसको खींचना शुरू कर देगा ये। तो इससे कंक्लूड करते हैं कि भाई ये मेटल जो स्फीयर है ये भी charge हो गया, मतलब कि charge यहाँ से ट्रांसफ़र हो गया यहाँ पे, ठीक है। तो अब थोड़ी और मस्ती करते हैं इसके साथ, थोड़ी और कुछ चीज़ें पता करने के लिए, ठीक है। तो मैंने क्या किया हुआ है, एक और मेरे पास मेटल स्फीयर है जिसको मैंने प्लास्टिक के डब्बे के ऊपर रखा हुआ है और वो मैंने जोड़ दिया इसके साथ एक प्लास्टिक रॉड के ज़रिए। अगेन मैं ये जो charge रॉड थी इसको इसके साथ टच करता हूँ थोड़ी देर के लिए, राइट, और कुछ देर के बाद चेक करता हूँ कि भाई इसमें कुछ charge आया कि नहीं आया। इसमें तो charge आएगा, ये तो पहले हमने देख लिया है। सवाल ये है कि भाई इसमें कुछ charge आया कि नहीं आया, और हम देखेंगे कि इसमें charge कुछ नहीं आता, ये न्यूट्रल रहता है, ठीक है। अब मैं एक्सपेरिमेंट रिपीट करता हूँ लेकिन एक चेंज के साथ। अब चेंज ये है कि भाई प्लास्टिक की जगह मैंने बीच में एक मेटल रॉड लगा दी है। अगेन सेम देखता हूँ कि भाई इसको टच करता हूँ और देखता हूँ कि भाई इसमें कुछ charge आया कि नहीं आया। तो मैं पाऊंगा कि भाई इसमें भी अभी charge आया होगा। अगर इसको आप किसी पेपर के टुकड़ों के सा-, सामने रखोगे तो खींचना शुरू कर देगा। तो इसमें भी charge आ गया, इसमें भी charge आ गया।
ठीक है, तो लगता है कि भाई इस केस में जो charge था वो यहाँ से यहाँ पहुँच पाया, लेकिन इस केस में charge यहाँ से लेके यहाँ तक नहीं पहुँच पाया। दोनों में डिफरेंस क्या था? डिफरेंस खाली ये था कि भाई यहाँ पे प्लास्टिक था, यहाँ पे मेटल था। तो लगता है कि प्लास्टिक ने charge को रोक दिया, मतलब कि प्लास्टिक में से charge नहीं जा पाया, जबकि मेटल में से charge जा पाया, राइट। तो इसके बेस पे ही हम जो materials होते हैं उनको दो categories में डिवाइड कर सक-, कर सकते हैं। एक टाइप में जिसमें से charge मूव कर सकता है, दूसरा है जिसमें charge नहीं मूव कर सकता। एक को बोलते हैं हम इंसुलेटर, दूसरे को बोलते हैं हम कंडक्टर। तो इंसुलेटर्स वो materials होते हैं जिनमें जो एक्सेस charge होता है वो मूव नहीं करता है। जैसे आपका प्लास्टिक हो गया, लकड़ी हो गई, ग्लास हो गया, रबड़ हो गया, प्योर वाटर हो गया, ये सब इंसुलेटर्स हैं। इसमें अगर आप एक्सेस charge डालोगे तो वो charge मूव नहीं करेगा। अगर आपने गौर किया हुआ इस एक्सपेरिमेंट में, इस फिगर में, तो ये था हमारा ग्लास रॉड जो हमने सिल्क के साथ रब किया था। अगर मैं एज्यूम करूँ कि मैंने यहाँ से उसको पकड़ा हुआ था और इस एंड पे मैंने रब किया, तो अगर देखो तो charge खाली इसी एंड पे है, charge बाकी और कहीं पे charge नहीं है, तो charge जो है वो मूव नहीं करता। ठीक है, तो कंडक्टर्स अभी वो materials होते हैं जिनमें जो एक्सेस charge होता है वो मूव कर सकता है। आपके जितने भी metals हैं, आपका कॉपर हो गया, एल्यूमिनियम हो गया, एंड सो ऑन, ये सब कंडक्टर्स हैं, इसमें जो charge होता है वो मूव कर सकता है। इसलिए इस केस में charge यहाँ से लेकर यहाँ तक मूव नहीं कर पाया था क्योंकि बीच में इंसुलेटर था, जबकि यहाँ पे charge यहाँ से यहाँ तक मूव कर गया क्योंकि बीच में मेटल था। ठीक है, तो रीज़न कंडक्टर्स में charge मूव कर सकता है और इंसुलेटर में charge मूव नहीं करता वो ये है कि भाई कंडक्टर्स में जो बाहर की शेल्स के जो electrons होते हैं वो इतने टाइटली नहीं बंधे होते हैं nucleus से, तो वो फ्री होते हैं मूव करने को और वही charge को मूव करते हैं। इंसुलेटर में जो electrons होते हैं वो nucleus से बहुत टाइटली जुड़े होते हैं, वो इतना मूव नहीं कर सकते, इसलिए charge मूव नहीं करता। ठीक है, तो अभी कंडक्टर्स के लिए तीन इंपॉर्टेंट बातें याद रखने वाली। पहली बात तो ये है कि भाई जब हम बोलते हैं कि कंडक्टर्स में charge फ्रीली मूव कर सकता है, तो कंडक्टर्स के केस में जो charge मूव करता है वो electrons ही हैं, इसको याद रखिए। तो दूसरी बात, जब हम बोलते हैं कि भाई कंडक्टर्स में charge मूव कर सकता है, मतलब electrons मूव कर सकते हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि कोई एक इलेक्ट्रॉन एक एंड से लेकर दूसरे एंड तक मूव कर जाएगा खुद ब खुद। फॉर एग्जाम्पल, अगर इस रॉड पे मेरे पास अगर Negative charge होता, मतलब एक्सेस electrons होते, जब मैं इसको टच किया तो ऐसा नहीं है कोई एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से लेकर यहाँ तक एंड, इस एंड तक मूव कर जाएगा, ऐसा नहीं होता है। जब हम एक्सेस electrons डाल डालेंगे तो क्या होगा, electrons repel करेंगे और उससे मोशन होगा। जब हम बोलते हैं कि charge मूव करता है तो charge ऐसे मूव करता है कंडक्टर्स में। ठीक है, और तीसरी बात, और इसको थोड़ा डिटेल में पढ़ेंगे नेक्स्ट कुछ वीडियोस में, लेकिन वो ये है कि भाई जब आप एक्सेस charge डालते हो किसी कंडक्टर पे, तो वो जो एक्सेस charge रहता है वो कंडक्टर की सरफेस पे ही रहता है, अंदर नहीं जाता।
ठीक है, थोड़ा डिटेल में पढ़ेंगे इसको नेक्स्ट कुछ वीडियो में, लेकिन आपके लिए इतना याद रखिए। तो अब तक तो हम लोग ग्लास रॉड को या फिर रबड़ को रब किए जा रहे थे, वो सब इंसुलेटर्स हैं, राइट। तो सवाल ये है कि अगर मेरे पास एक मेटल की रॉड है, उसको मैंने हाथ में पकड़ा है और उसको रब करता हूँ मैं, तो क्या मेटल की रॉड पे charge मिलेगा कुछ मेरे को? तो आप ये जान के थोड़ा हैरान होंगे शायद कि मेटल की रॉड पे charge मेरे को नहीं मिलेगा। तो क्या हुआ, charge नहीं प्रोड्यूस हुआ इस केस में rubbing के कारण। इस केस में charge प्रोड्यूस तो हुआ, लेकिन वो मेटल की रॉड पे नहीं रहा, कहीं और चला गया वो। तो इस केस में क्या हुआ, सिंस आपने मेटल की रॉड को हाथ में पकड़ा हुआ है, आपकी बॉडी भी एक ठीक ठाक कंडक्टर है। डिपेंडिंग अपॉन अगर आपने Negative charge प्रोड्यूस कर रहे थे अपनी मेटल रॉड पे, तो Electrons आपकी बॉडी के थ्रू जाके ज़मीन में चले जाएंगे, और अगर आप Positive charge प्रोड्यूस कर रहे थे तो इलेक्ट्रॉन को ज़मीन से आपकी बॉडी के थ्रू आके उसको न्यूट्रल कर देंगे। तो इंसुलेटर के केसेस में भी जब लोग हम लोग रब करके charge प्रोड्यूस कर रहे थे उस केसेस में, तो उस केसेस में भी जहाँ पे आपने रब किया है, अगर आप टच करोगे उसको थोड़ा तो उसमें charge ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि आपकी बॉडी के थ्रू वो चला गया। तो इस प्रोसेस को जिससे आप charge को रिमूव करते हो, इसको डिस्चार्ज बोलते हैं, राइट। ज़रूरी नहीं कि आपकी बॉडी से गुजरना चाहिए, बट जिससे आप charge को रिमूव करते हो उसको डिस्चार्ज बोलते हैं, ठीक है। इनफैक्ट जो लाइटनिंग है, जो बिजली गिरती है, वो भी डिस्चार्ज ही है charge का। जो वाटर के मॉलिक्यूल्स क्लाउड में आप एक दूसरे के साथ रगड़ रगड़ के बहुत सारा charge इकट्ठा कर लेते हैं, राइट। जब बहुत ज़्यादा charge हो जाता है तो जब वो charge को रिमूव करते हैं, डिस्चार्ज करते हैं, तो लाइटनिंग तब तब पैदा होती है, उससे पैदा होती है, ठीक है। तो फाइनली रीज़न कि आपकी बॉडी जो है वो ठीक ठाक कंडक्टर वो ये है कि ह्यूमन बॉडी पानी से बनी हुई है मोस्टली, राइट। प्योर पानी इतना अच्छा कंडक्टर नहीं है, लेकिन पानी में क्या होता है, काफ़ी ज़्यादा मिनरल्स मिले होते हैं, सॉल्ट्स मिले होते हैं, राइट। तो उनके आयंस मिल जाते हैं आपको, जैसे sodium ion, Na positive, C L negative, ये आयंस मिलते हैं पानी में और वो कंडक्ट करते हैं इलेक्ट्रिसिटी को, वो मूव करते हैं इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करते हैं, इसलिए आपका जो बॉडी है वो ठीक ठाक कंडक्टर है। तो इस तरह से आपकी जो ज़मीन है, अर्थ है, वो भी एक ठीक ठाक कंडक्टर है। अर्थ में भी बहुत ज़्यादा मिनरल्स हैं, पानी है, आयंस हैं, राइट। तो अर्थ भी आपका ठीक ठाक कंडक्टर है। जब भी आप किसी कंडक्टर को ज़मीन के साथ जोड़ते हो, टच करते हो, तो उसको कंडक्टर को बोलते हैं ग्राउंडेड हो गया वो। फॉर एग्जांपल मैं जब ज़मीन पे खड़ा हुआ हूँ तो मैं ग्राउंडेड हो गया हूँ। जब आप किसी कंडक्टर को ग्राउंड करते हो तो क्या होता है, उस कंडक्टर पे जो एक्सेस charge होता है वो ज़मीन के साथ आप शेयर करते हो, क्योंकि दोनों कंडक्टर हो, लेकिन ज़मीन बहुत बड़ा कंडक्टर है, तो वो जो object है, जो कंडक्टर है, वो टोटली डिस्चार्ज हो जाता है।
ठीक है, तो फाइनल पॉइंट इस स्लाइड का, तो आपने काफ़ी बार नोटिस किया होगा कि सर्दियों में आपको जो स्टैटिक शॉक्स लगते हैं वो ज़्यादा लगते हैं गर्मियों के मुकाबले। उसका रीज़न ये है कि भाई सर्दियों में जो हवा होती है वो ड्राई होती है समर्स के मुकाबले में, यानी कि कम पानी होता है, मॉइस्चर कम होता है उसमें। जो ड्राई एयर होती है वो इतना अच्छा कंडक्टर नहीं है। तो क्या होता है, रोज़मर्रा के काम जो आप कर रहे हो, स्वेटर उतार रहे हो, शर्ट डाल रहे हो, तो क्या होता है, फ्रिक्शन के कारण आपकी बॉडी थोड़ा मोटा charge इकट्ठा करती रहती है। लेकिन गर्मियों में सिंस हवा में मॉइस्चर होता है और मॉइस्चर क्या करता है, हवा को एक ठीक ठाक कंडक्टर बना देता है, तो वो आपकी बॉडी से charge डिस्चार्ज होता रहता है। लेकिन सर्दियों में सिंस हवा ड्राई होती है तो वो डिस्चार्ज कंटिन्यूसली होता नहीं रहता, तो आपका बॉडी जो है वो charge बिल्डअप करता रहता है। तो जब फॉर एग्जांपल किसी मेटल को आपने छुआ, दरवाजे को, मेटल के दरवाजे को पकड़ा, तो इमीडिएटली डिस्चार्ज होता है, जिससे आपको शॉक लगता है। ठीक है, तो अब इस वीडियो को आखिरी टॉपिक देखते हैं हम लोग। तो अगर आपने अब तक इस वीडियो को गौर से देखा है, समझा है, तो आपको एक चीज़ ट्रबल कर रही होगी, बॉदर कर रही होगी, दिक्कत दे रही होगी, वो ये है कि भाई हमने बोला कि जब हम कोई भी charge object, चाहे वो Negative charge किया हुआ उसको हमने या फिर Positive charge किया हुआ, जब उसको हम एक neutral object के पास लेके आ रहे थे, जैसे पेपर के टुकड़े हो गए, तो उसको वो अट्रैक्ट कर रहा था, अपनी तरफ खींच रहा था, चाहे वो Positive charge था या Negative charge था। तो सवाल ये कि भाई neutral object को एक charge object, चाहे वो Positive है Negative है, कैसे खींच रहा है? ठीक है, तो उसको एक्सप्लेन करने के लिए हम एक नया कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस करेंगे, charge पोलराइजेशन, और उसकी बात करेंगे भी। ठीक है, तो पहले हम लोग metals या कंडक्टर का केस देखेंगे, उसके बाद हम लोग इंसुलेटर का केस देखेंगे। ठीक है, तो जैसे हमने बोला था कि भाई metals में इलेक्ट्रॉन जो होते हैं वो फ्री होते हैं मूव करने को, तो यहाँ पर हमारे पास एक मेटल है जो न्यूट्रल है, लेकिन इसमें इलेक्ट्रॉन जो हैं वो फ्री हैं मूव करने को। अब मैंने क्या किया, इसके पास एक पॉजिटिवली चार्ज रॉड लेके आ गया। तो जब मैंने पॉजिटिवली चार्ज रॉड लेके आया, सिंस electrons फ्री हैं मूव करने को, electrons थोड़े यहाँ पे शिफ्ट हो जाएंगे। तो इस मेटल में यहाँ पे electrons आ जाएंगे, यहाँ पे Positive charge आ जाएगा, तो यहाँ पे Positive है, यहाँ पे Negative है। तो आपने क्या किया, Positive और Negative charge के बीच में थोड़ा सेपरेशन क्रिएट कर दिया, थोड़ा दूरी क्रिएट कर दी। अभी भी ये मेटल जो है वो न्यूट्रल है, लेकिन आपने क्या किया, उस उन दोनों के बीच में थोड़ी सेपरेशन क्रिएट कर दी। यहाँ पे Positive charge था, अगर मैं Negative charge लेके आता तो ये हिस्सा थोड़ा Positive बन जाता, ये हिस्सा थोड़ा Negative बन जाता। और जनरली मेटल में जो सेपरेशन होता है वो ten to the power approximately minus fifteen metre के राउंड अबाउट होता है। ठीक है, तो ये प्रोसेस जिससे आप Positive और Negative charge के बीच में थोड़ा सेपरेशन क्रिएट करते हो एक neutral object में, उसको बोलते हैं charge पोलराइजेशन। ठीक है, charge पोलराइजेशन के कारण स्पेसिफिकली metals में आप बहुत ज़्यादा कूल चीज़ें कर सकते हो जो बिल्कुल इंट्यूटिव नहीं है। मिसाल के तौर पे अगर मेरे पास दो ब्लॉक होते हैं मेटल के ऐसे और मैंने दोनों को जोड़ा होता, ठीक है, तो दो ब्लॉक हैं मेटल के मेरे पास जिनको मैंने जोड़ा हुआ है। अब मैं क्या करता हूँ, एक पॉजिटिवली चार्ज रॉड इन दोनों के पास लेके आ जाता हूँ। तो सिंस ये मेटल ब्लॉक इसके पास में है तो इसमें Negative charge electron मोस्टली इसमें मूव करेंगे। तो क्या हो गया, आपका ये मेटल ब्लॉक मोस्टली नेगेटिव होगा, दूसरा वाला मेटल ब्लॉक पॉजिटिव होगा। अब मैं क्या करता हूँ, जब ये इसके पास ही है, मैं इस मेटल ब्लॉक को थोड़ा दूर ले जाता हूँ, तो ये आपका नेगेटिव बन जाएगा, ये वाला पॉजिटिव बन जाएगा। तो आपने इस charge object को टच किए बिना ही आपने कहीं दूर charge पैदा कर दिया है। इसको बोलते हैं charge इंडक्शन, ठीक है। और बहुत सारी और चीज़ें आप इस charge इंडक्शन से कर सकते हो, ठीक है। तो अभी इंसुलेटर का केस देखते हैं। तो इंसुलेटर में तो electrons फ्री नहीं है मूव करने को, तो उस केस में क्या होता है वो देखने से पहले देखते हैं कि भाई अगर आपके पास एक atom है जिसके पास आपने कोई charge object लेके आया तो atom कैसे रिएक्ट करेगा। तो ये हमारे पास एक atom है जो neutral है। अब मैं इसके पास एक charge object लेके आया हूँ। जैसे हमने मेटल के केस में देखा था, जो इलेक्ट्रॉन cloud होगा वो थोड़ा उस तरफ मूव कर जाएगा। तो इस केस में क्या किया आपने, आपने atom को पोलराइज कर दिया, ठीक है। तो अब देखिए इंसुलेटर के केस में क्या होगा। इंसुलेटर के केस में जब हम इंसुलेटर के पास एक charge object लेके आएंगे तो उस केस में क्या होगा, जो इंडिविजुअल एटम्स होंगे इंसुलेटर के वो पोलराइज हो जाएंगे। तो इंसुलेटर की एक तरफ आपके पास एक charge आ जाएगा, दूसरी तरफ दूसरा charge आ जाएगा, ऑपोजिट charge आ जाएगा, तो इंसुलेटर भी पोलराइज हो जाएगा, ठीक है। तो अभी आखिर में जो हमने इस स्लाइड के स्टार्टिंग में सवाल किया था कि भाई एक neutral object को charge object कैसे अपनी तरफ खींचता है, तो जब आप एक neutral object को इस charge object के पास लेके आते हैं तो वो उसको पोलराइज कर देता है, जिसके कारण अट्रैक्शन होता है और उसको अपनी तरफ खींचता है। फॉर एग्जांपल पेपर अगर इसके पास लेके आए, अगर ये Positive charge है तो पेपर की इस तरफ वो Negative charge क्रिएट कर देगा। अगर आपने Negative charge उसके पास लेके आए तो इस तरफ Positive charge क्रिएट हो जाएगा और उसके कारण अट्रैक्शन के कारण उसको खींचेगा अपनी तरफ, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much for your time. आपसे फिर मुलाकात होगी। Thank you, शुक्रिया।